देश की सर्वोचरदालत यानि सुप्रीम कोट और उस कोट की मुख्या चीफ जस्टिस ओफ इंडिया डी वाई चंद्रचूर इंदनों अपने फैसलों को लेकर काफी सुर्खियों में है न्याय पालिका में न्याय को सही माईनों में परिभाशत करनी के लिए उनकी हर और चर्चा हो रही है अब ऐसे में आपके जहन में भी ये सवाल जरूर आता होगा कि आखिर सीज़ई चंद्रचूर काम कैसे करते हैं उनका चेंबर कैसा दिखता होगा तो इन सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलने जा रहा है NDTV ने ये कर दिखाया है किसी न्यूस चानल का क्यामरा पहली बार CGI के चेंबर तक पहुचा है और चेंबर के एक्स्क्लूजिव तस्वीरे हमें दिखाई है NDTV के आशीश भारगप के रिपोर्ट के मताबिक CGI के चेंबर में ना तो आपको फाइलो का धेर देखने को मिलेगा ना ही ऐसी कोई भी चीज जो एक चीफ जस्टिस के चेंबर को लेकर आपके मन में तस्वीर बनी है भारत के मुख्य नैधीश का चेंबर पूरी तरह से डिजिटल और पेपरलेस है रिपोर्ट के मताबिक CGI चंदरचूर को खुद भी फाइलो का धेर पसंद नहीं है वे अपने लाप्टॉप और कम्प्यूटर में ही सारा काम करते हैं खुद एमेल का जवाब देते हैं भी वो लाप्टॉप के जरीय जारी करते हैं सीजव चंदरचूर बताते हैं कि हमारी सभी फाइले अब एलेक्ट्रोनिक है यानी फाइल्स है चेंबर में सिर्थ एक ही फाइल थी जिसमें दिन का स्केजियू लिखावा था सुप्रीम कोड के मा सचव आतुल मादुकर कुर रेपोर्ट के मुताबिक मुख्य नियादीश का बिजी स्केजियूल कोड्रूम से परे भी होता है अदालत का समय सुबह साड़े दस बजे से शाम चार बजे तक है लेकिन मुख्य नियादीश के लिए पंच आउट का समय नहीं है प्रशासने कारे देश शाम तक जारी रह रहता है पेपरलेस और डिजिटल कोड की वकालत करने वाले चीफ जस्टिस चद्रचूर ने अपने चेमबर से भी एक मिसाल कायम की है वैसे बुक्य ने आए धीश दीवाई चद्रचूर महत्वपूर्ण मामलों की लाइफ स्ट्रीमिंग के दौरान कोड्रूम में बैठत झाल